Hello, welcome to my student support system. आज हम क्लास शुरू करेंगे community health nursing की, और ये लेक्चर आप हिंदी में देख रहे हैं। यदि इसी लेक्चर को आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं, इंग्लिश में समझना चाहते हैं, तो आई बटन पे क्लिक करें, वहां से आपको इंग्लिश लेक्चर का लिंक मिलेगा और आप डायरेक्ट चैनल को भी विजिट कर सकते हैं। तो community health nursing क्या है, इसको समझने के लिए सबसे पहले हम जानेंगे कम्युनिटी क्या है। कम्युनिटी या समुदाय किसी भी आकार का एक सामाजिक समूह के रूप में उसको परिभाषित किया गया है, जिसके सदस्य एक विशिष्ट इलाके में एक डिफाइंड ज्योग्राफिक बाउंड्री होती है उसमें रहते हैं और वो साझा करते हैं अपनी रुचियां, उनकी जो विशेषताएं हैं सामाजिक और भौगोलिक, वो समान होती हैं और उनकी एक सामान्य सांस्कृतिक विरासत होती है। समुदाय एक सामान्य स्थान पर विभिन्न प्रकार के व्यक्तियों की परस्पर क्रिया वाला समूह है, यानी वो एक परस्पर क्रिया भी करते हैं। और समुदाय का जो आकार है वो परिभाषित नहीं है। छोटी कम्युनिटी या छोटा समुदाय भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। उसके बाद हम आते हैं health पर। health आप जानते हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बताया है कि स्वास्थ्य पूर्ण शारीरिक, मानसिक, सामाजिक कल्याण की अवस्था है, न केवल बीमारी या दुर्बलताओं की अनुपस्थिति। और स्वास्थ्य जो है वो डायनामिक है, गतिशील है, हमेशा एक जैसा नहीं रहता है। एक तरफ बहुत ही अच्छी health हो सकती है और दूसरी तरफ बीमारी और इवन मृत्यु तक। ये एक स्पेक्ट्रम है, इसका लेवल यहाँ से यहाँ तक चलता है और ये लगातार मूव करता रहता है। कभी अच्छी health होती है, कभी बीमार पड़ सकते हैं, तो मूव करता रहता है। उसके बाद हम आते हैं कम्युनिटी health पर। कम्युनिटी health या समुदाय सामुदायिक स्वास्थ्य क्या है? सामुदायिक स्वास्थ्य एक विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में लोगों की शारीरिक और मानसिक भलाई पर केंद्रित है। यह सार्वजनिक स्वास्थ्य का एक महत्वपूर्ण सबसेक्शन है जिसमें समुदाय के सदस्यों को अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने, सुधारने और संक्रामक रोगों को प्रसार को रोकने तथा प्राकृतिक आपदाओं के लिए तैयार रहने में मदद करने की पहल शामिल होती है। और nursing, आप जानते हैं nursing क्या है। nursing सभी उम्र, परिवारों, समूहों और समुदायों के लोगों की स्वायत्त और सहयोगी देखभाल है। बीमार हो या हेल्दी हो, सभी सेटिंग्स में nursing स्वास्थ्य को बढ़ावा देने, बीमारी की रोकथाम करने, बीमार और विकलांग और इवन जो डाइंग पीपल हैं उनकी देखभाल इसमें शामिल होती है।
अब इन सबको यदि हम शामिल करें कम्युनिटी health और nursing को, तो हमारे पास कम्युनिटी health nursing की डेफिनेशन आ जाएगी। सामुदायिक nursing सेवा या कम्युनिटी health nursing क्या है? सार्वजनिक स्वास्थ्य nursing या सामुदायिक स्वास्थ्य nursing nursing की एक ब्रांच है या शाखा है जो सामान्य तौर पर अस्पतालों के बाहर कार्य करती है, समुदाय में लोगों के बीच। इस क्षेत्र में जो सेवाएं हैं वो समुदाय आधारित है, ग्रुप आधारित है और मुख्य रूप से उसकी जो नेचर या प्रकृति है वो प्रिवेंटिव और प्रोमोटिव है। या तो वो रोगों का प्रिवेंशन करती हैं या health को प्रमोट करती हैं। ये जो सेवाएं हैं वो A N M, L H V, public health nurse, community health nurse, public health nursing officers या सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी के द्वारा दी जाती हैं। अमेरिकन nurses एसोसिएशन सामुदायिक स्वास्थ्य nursing को इस प्रकार से प्रभावित करती है कि सामुदायिक स्वास्थ्य nursing सामाजिक सार्वजनिक स्वास्थ्य विज्ञान के ज्ञान का उपयोग करते हुए एक जो आबादी है विशेष क्षेत्र में रहने वाली, उसके स्वास्थ्य को बढ़ावा देने और रक्षा करने का प्रैक्टिस है। इस रूप में ये परिभाषित की गई है। अब है कि जो कम्युनिटी health nursing सर्विस हम देते हैं उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य क्या है, और कई बार ये भी पूछते हैं कि कम्युनिटी health nursing के घटक क्या है, तो ये दोनों एक ही चीज़ है यहाँ पे। तो इसमें मुख्य रूप से क्या क्या घटक शामिल होते हैं वो हम इसी डेफिनेशन से ही निकलेंगे, मेनली प्रिवेंटिव प्रमोटिव है। तो सामुदायिक स्वास्थ्य nursing का जो प्राथमिक उद्देश्य है वो व्यक्ति, परिवार और समुदाय की स्वास्थ्य आवश्यकताओं का आंकलन करना कि उनकी स्वास्थ्य आवश्यकताएं क्या हैं, और व्यापक स्तर पर nursing सेवाएं प्रदान करना है ताकि वे स्वास्थ्य के उच्च स्तर को प्राप्त कर सकें, अपनी health को रीगेन कर सकें, पुनः प्राप्त कर सकें, बीमारी को रोकथाम कर सकें। अन्य लक्ष्यों में जो शामिल है वो है सबसे पहले health प्रमोशन या स्वास्थ्य का संवर्धन करना। इवन जो हेल्दी व्यक्ति हैं उन्हें भी कम्युनिटी health nursing की जरूरत पड़ सकती है ताकि वो स्वास्थ्य को और अधिक ऑप्टिमम लेवल तक ले जाएं। स्वास्थ्य को बढ़ावा देने को और सार्वजनिक स्वास्थ्य या सामुदायिक स्वास्थ्य nursing का सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य ये माना जाता है। स्वास्थ्य संवर्धन में वो सभी प्रयास शामिल होंगे जो लोगों को ऑप्टिमम health या स्वास्थ्य के उच्च स्तर के करीब लाते हैं। स्वास्थ्य संवर्धन के कार्यक्रमों के और गतिविधियों में स्वास्थ्य शिक्षा के कई रूप हैं या health एजुकेशन इसमें मुख्य है। उदाहरण के लिए जैसे हम स्वास्थ्य शिक्षा दे सकते हैं कि नशीली दवाओं का उपयोग के जो खतरे हैं वो बता सकते हैं, तो उससे व्यक्ति उधर जाएगा नहीं तो health का प्रमोशन होगा। नियमित व्यायाम और स्वस्थ प्रथाओं का या प्रैक्टिसेस का डेमोन्स्ट्रेशन करना, जैसे कि स्वस्थ आहार लेना, रेगुलर एक्सरसाइज करना, ये सारे पॉइंट्स हम स्वास्थ्य शिक्षा के रूप में बताकर लोगों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं कम्युनिटी health nursing में। दूसरा इसका घटक या ऑब्जेक्टिव है प्रिवेंशन ऑफ इलनेस, बीमारियों की रोकथाम। ठीक है, यानी स्वस्थ व्यक्तियों को इस प्रकार से हम मोटिवेट करते हैं, प्रेरित करते हैं कि और बताते हैं कि बीमारियां वहां तक पहुंचे ही नहीं। स्वास्थ्य समस्याओं की रोकथाम सामुदायिक स्वास्थ्य nursing का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। रोकथाम का अर्थ है कि समस्याओं का पूर्वानुमान लगाना और उनको टालना। इसे सामुदायिक स्वास्थ्य के प्रिवेंशन के स्तर के रूप में जाना जाता है, जिसमें प्राथमिक रोकथाम, द्वितीय रोकथाम, तृतीय रोकथाम और के रूप में परिभाषित किया जाता है और उन्हें इसी हिसाब से रोका जाता है। ये जो लेवल्स हैं प्रिवेंशन के, इनके बारे में एक अनदर लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, काफी बड़ा टॉपिक है, तो वहां से आप इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट जो ऑब्जेक्टिव है वो है health मेंटेनेंस। अगर एक स्वास्थ्य के लेवल पर हम पहुंच गए हैं तो उसे बनाए रखना, स्वास्थ्य का रख रखाव व्यक्तिगत, पारिवारिक और सामुदायिक, ये सब सबकी जिम्मेदारी है। और ये सुनिश्चित करना होता है कम्युनिटी health नर्स को कि वे इसी लेवल पर कार्य करते रहें, इससे नीचे डाउन ना जाएं, बीमार ना पड़ें। सामुदायिक स्वास्थ्य नर्स ये सुनिश्चित करती है कि परिवार, समुदाय और एक व्यक्ति अपने स्वास्थ्य की रखरखाव के लिए सदैव तत्पर रहें, कार्य करते रहें। रिस्टोरेशन ऑफ health, यदि रिस्टोरेशन का मतलब होता है कि पुनः स्थापित करना। यदि कोई व्यक्ति बीमार हो गया है, लंबे समय से बीमार है, तो उसे उसके ऑप्टिमम फंक्शनिंग तक रिस्टोर किया जाए, पुनः स्थापित किया जाए। सामुदायिक स्वास्थ्य nursing का एक उद्देश्य है कि स्वास्थ्य और जो कामकाज की इष्टतम स्थिति है, ऑप्टिमम लेवल है, वहां तक वापस आए। सामुदायिक स्वास्थ्य नर्स ये सुनिश्चित करती है कि व्यक्ति स्वास्थ्य और बीमार की बीमारी की स्थितियों का सामना करे और उस करने के बाद जितनी जल्दी संभव हो अपनी मूल स्थिति में लौट आए। परिवार और समुदाय भी इस प्रक्रिया में उसकी मदद करते हैं। अब है हमारे पास important topic principles of community health nursing, यानी ये वो पॉइंट्स होते हैं जिनके ऊपर कम्युनिटी health nursing सर्विस आधारित होती है। इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि सामुदायिक स्वास्थ्य nursing समुदाय या समुदाय की आवश्यकताओं के मान्यता प्राप्त मूल्यांकन पर आधारित है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हमारी जो कम्युनिटी सेवाएं हैं समुदाय के प्रति, वो उनकी आवश्यकता के अनुसार होती है। जिस समुदाय को जिस प्रकार की सर्विसेज की आवश्यकता होती है वही सर्विस उसे प्रदान की जाए। इसे हम कम्युनिटी नीड असेसमेंट भी कहते हैं।
दूसरा पॉइंट है कि सामुदायिक स्वास्थ्य nursing सेवाएं पूरे समुदाय के लिए उपलब्ध हैं, चाहे वे आयु, लिंग, वर्ग, जाति या राजनीतिक संबद्धता के हों। अर्थात कम्युनिटी health nursing सेवाएं देते समय किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, सबके लिए समान रूप से सर्विसेज प्रोवाइड की जानी चाहिए। उसके बाद है नेक्स्ट जो प्रिंसिपल की जो कम्युनिटी health nursing है वो परिवार को एक इकाई मानता है, ठीक है ना। वहां एक मरीज या इंडिविजुअल इकाई नहीं है, पूरा परिवार इकाई है, क्योंकि एक व्यक्ति की जो health है वो पूरे परिवार को प्रभावित करती है और पूरे परिवार की जो सोच है, उनका जो सामंजस्य करने की क्षमता है, वो उस व्यक्ति की health को प्रभावित करती है। उसके बाद है कि व्यक्ति के जो मूल्य हैं, रीति रिवाज हैं, मान्यताएं हैं, उनका सम्मान व्यक्ति की देखभाल की प्रभावशीलता में योगदान देता है। इस प्रिंसिपल का क्या अर्थ है कि यदि हम किसी व्यक्ति की जो रीति रिवाज हैं उनका सम्मान करते हैं तो वो हमारी बात सुनने को प्रेरित होता है और हमें भी रेस्पेक्ट देता है। तो यदि हम अपनी सेवाओं के प्रभाव उसके ऊपर डालना चाहते हैं कि वो हमें सुने, तो उसकी जो भी रीति रिवाज, जो भी उसकी सोच है, उसको हमें सम्मान देना है। बट इसको बैलेंस करना है कि जो अनहेल्दी प्रैक्टिसेस हैं उनको रिमूव करते हुए, ठीक है। नेक्स्ट है कि कम्युनिटी health nursing ने लोगों के स्वास्थ्य और बीमारी की रोकथाम में सुधार के लिए महत्वपूर्ण शिक्षा के रूप में स्वास्थ्य शिक्षा और परामर्श इनको एकीकृत किया है। इसका क्या मतलब है कि जब भी हम समुदाय में जाते हैं तो हमारा सामना स्वस्थ लोगों से होता है, तो स्वस्थ लोगों को और अधिक स्वस्थ बनाया जाए और रोगों की रोकथाम की जाए, इसके लिए महत्वपूर्ण जो टूल है हमारे पास वो है health एजुकेशन, यानी व्यक्ति लोगों को जागरूक करना किसी भी बीमारी के प्रति, तो वो अपने आप को बचा पाएंगे। उसके बाद है सह कर्मचारियों और स्वास्थ्य टीम के सदस्यों के साथ सहयोगात्मक कार्य संबंध सामुदायिक स्वास्थ्य nursing के लक्ष्यों की उपलब्धियों को पूरा करते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो भी health टीम है उसके मेंबर्स का अगर अच्छा कोऑर्डिनेशन रहता है आपस में, तो वो प्रभावी कम्युनिटी health nursing सर्विस उपलब्ध कराते हैं। ये जरूरी है, बहुत आवश्यक है। उसके बाद स्वास्थ्य देखभाल प्राप्तकर्ता को स्वयं के स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्य सेवाओं की योजना बनाने में भाग लेना चाहिए, जिसे सामुदायिक भागीदारी के रूप में जाना जाता है। इसका मतलब क्या है कि जो व्यक्ति जिसे हम community health nursing service provide करा रहे हैं, वो परिवार, वो व्यक्ति, उसका सहयोग हम लें प्लानिंग में, ठीक है, तो ज़्यादा प्रभावी हो पाएगी। प्लानिंग करते समय कि कब हम विजिट करेंगे, कौन कौन से आपके पास सदस्य उस समय उपलब्ध होंगे, कौन सी बीमारी के बारे में आपको ज़्यादा जानना है, इस प्रकार यदि प्लानिंग करेंगे तो वो लोग ज़्यादा रिसेप्टिव होंगे, ज़्यादा हमें सुनेंगे, क्योंकि उन्होंने ही प्लानिंग में भाग लिया है, ठीक है।
उसके बाद एक सावधिक और निरंतर मूल्यांकन कम्युनिटी health nursing के लक्ष्यों और उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए एक लेवल या डिग्री का आंकलन करने के लिए साधन प्रदान करता है। कि जब भी हम community health nursing service provide कर, कर, कर कराते हैं तो लगातार एक मूल्यांकन या असेसमेंट करते रहना चाहिए ताकि हमें पता रहे कि किस लेवल तक हमारी सर्विसेज उपयोगी रह रही है उस समुदाय के लिए। अब आता है कि सामुदायिक स्वास्थ्य नर्स के प्रयासों की सफलता को बढ़ाकर स्वदेशी और मौजूदा सामुदायिक संसाधनों का उपयोग। कि जब भी हम समुदाय में सर्विसेज देने जाते हैं तो पूरे अस्पताल का साजो सामान हम ले जा नहीं सकते हैं व्यक्ति के घर तक या समुदाय में, तो हमें क्या करना है कि जो भी उपलब्ध रिसोर्सेज हैं उनका उपयोग करते हुए बेस्ट पॉसिबल सर्विसेज परिवार को या समुदाय को देनी होती है। तो हमें पता होना चाहिए कि कैसे हम रिसोर्सेज का यूज कर सकते हैं कम्युनिटी में। उसके बाद कम्युनिटी health nursing कर्मियों द्वारा योग्य nursing सेवाओं का पर्यवेक्षण करने के लिए मार्गदर्शन और दिशा निर्देश प्रदान किया जाता है। कोई भी सर्विसेज हो उसमें एक सुपरविजन, हेल्दी सुपरविजन बहुत जरूरी है। यही कम्युनिटी में भी है कि जब कम्युनिटी health सर्विसेज प्रदान की जा रही हैं तो कंटिन्यू सुपरविजन होना चाहिए एक योग्य कम्युनिटी health नर्स के द्वारा और जो सीनियर कम्युनिटी health नर्स है उनके द्वारा भी। एक लेवल बना होता है, एक चैनल बना होता है, तो प्रॉपर एक सुपरविजन होना चाहिए। उसके बाद है निरंतर स्टाफ शिक्षा कार्यक्रम गुणवत्ता सेवाओं को व्यक्तिगत और उनकी सेटिंग में अच्छे nursing कार्यों को उन्नत करने और बनाए रखने के लिए आवश्यक है। ये सब के लिए कोई भी सर्विसेज हो, यदि हम जो भी स्टाफ है उनकी निरंतर या कंटिन्यूइंग एजुकेशन उन्हें प्रदान करें, उन्हें लगातार नया सीखने के लिए प्रेरित करें, तो वो अच्छी nursing सर्विसेज को बढ़ावा देगी, क्योंकि नॉलेज और स्किल बढ़ेगी तो सर्विसेज अच्छी होंगी। तो कंटिन्यूइंग स्टाफ एजुकेशन कंपलसरी है हर जगह, चाहे वो कम्युनिटी health nursing हो या कोई और फील्ड हो। और लास्ट प्रिंसिपल है कि सटीक रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग होनी चाहिए। इसे योजनाबद्ध कार्यक्रमों और गतिविधियों की प्रगति का मूल्यांकन के आधार के रूप में और भविष्य के कार्यों के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करती है। ये जो भी हम सर्विसेज प्रोवाइड करें उसका एक रिकॉर्ड रखें, प्रॉपर रिपोर्टिंग करें, तो इससे क्या होगा कि कभी भी हम हमारी सेवाओं का मूल्यांकन करेंगे तो हमें पता रहेगा कि कितनी वो प्रभावी हुई हैं और फ्यूचर में भी कोई कार्यक्रम या प्लानिंग हमें बनानी है तो उन रिकॉर्ड्स को हम यूज कर सकते हैं। धन्यवाद स्टूडेंट्स। ऐसे ही लेक्चर्स को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और Facebook page my student support system इसे भी लाइक कर सकते हैं। नोट्स बनाने के लिए आप ब्लॉग विजिट करें, वहां आपको सारा कंटेंट मिलेगा। My nursing students dot blogspot dot com. Latest update के लिए फॉलो कर सकते हैं मुझे ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर और Facebook group nursing notes join कर सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।